के भारतीय पार्लियामेंट में संसद में खड़े होकर कहते हैं कि उन्होंने हमारी जमीन को कब्जा लिया है। क्या वो झूठ बोला था उन्होंने? मैं पूछना चाहता हूं, इन्हीं की पार्षद लेह लद्दाख में वो कहती हैं कि बहुत बड़े एरिया पर China ने हमारे कब्जा किया, क्या वो भी झूठ बोल रही थी? बात ये नहीं है, डोकलाम में क्या China ने कंक्रीट का जंगल नहीं खड़ा कर लिया? क्या हमारी भूमि के ऊपर साढ़े चार किलोमीटर अंदर गांव नहीं बसाया गया? क्या एक बार विदेश मंत्रालय उसका खंडन करेगा? बार बार बात आ रही है कि साहब हमने पचास मार दिए, उनके सौ मार दिए। मैं पूछना चाहता हूं BJP के प्रवक्ता महोदय से, हमारे बीस जवान जहां शहीद हुए थे वो कहां थे? क्या वो हमारे अंदर थे भूमि पर? क्या वो चीन की भूमि पर थे? वो कहां पर थे? इसका उत्तर आज तक नहीं मिला। China के कितने मारे गए, क्या विदेश मंत्रालय डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक बार भी उनकी पुष्टि की है? मैं इस बात पे भी पूरी तरह से ये कहना चाहूंगा कि China के सौ मरे, हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है कि हमारा एक भी क्यों मरा। हमारा जवान हमारे लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है। अब दूसरी बात आती है इकोनॉमिक फ्रंट की। इकोनॉमिक फ्रंट में क्या China अलग थलग हो गया? भाई China की इकोनॉमी तो पिछले दो साल में कहां पहुंची है देख लीजिए आप। China से पिछले दो साल में व्यापार लगभग साठ प्रतिशत बढ़ गया। क्या ये सच है कि नहीं है? China, रशिया और pakistan तीनों क्लोज आ गए।
आलोक जी एक सवाल लेना मुझे आपसे।
एक मिनट, अंतिम बात कहना चाहूंगा, केवल China और pakistan नहीं, रशिया भी क्लोज आ गए।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है जी जी।
पहली बार हुआ है पिछले पांच साल में कि रशिया और pakistan मिलिट्री एक्सरसाइज ज्वाइंटली कर रहे हैं पिछले सत्तर साल के इतिहास में। पहली चीज। दूसरी चीज, पहली बार हुआ है कि हमारा सबसे पड़ोसी छोटा भाई निकटतम नेपाल हमसे दूर है, बर्मा हमसे दूर है, श्रीलंका क्योंकि अब modi साहब ने को वहां पर जाकर चुनाव में मदद करनी चाहिए, वो भी हमसे दूर है। अब की बार ट्रंप सरकार, कि किसी देश के प्रधानमंत्री ने नारा दिया हो पहले तो बता दीजिए मुझे, विदेश नीति का, फॉरेन पॉलिसी का एफ नहीं पता इस सरकार को।
इमेज जा रही है ना?
और यही कारण है कि जो कल वक्तव्य दिया गया है वो अपने आप में पूरी तरह से ठीक।
देखिए आलोक जी, आलोक जी वक्तव्य पर बात नहीं, बस इतनी सी बात थी, ये क्लोज अभी अभी तो नहीं आया ना चीन pakistan. मेरा सवाल वो था, आपने पूरा बोला, मैंने आपको बिल्कुल नहीं टोका।
आप एक मिनट अमन जी, मैं अमन जी मैं आपका उत्तर देता हूं, अमन जी मैं उत्तर देता हूं इसका,
मेरा एक सवाल अगर आप ले ले, एक मिनट आलोक भाई, मेरा सवाल अगर पूरा ले ले, आपने पूरा बोला दो मिनट, मेरा सवाल पूरा हो जाए, मैंने आपको बिल्कुल नहीं टोका। मेरा सवाल ये है कि ये अभी अभी तो क्लोज नहीं आया ना चीन pakistan, ये नापाक गठबंधन तो तिरसठ से है, दो हज़ार तेरह में सीपेक, और ये तो तिरसठ से गठबंधन है जब हमारी जमीन pakistan ने चीन को दे दी थी, तो ये modi सरकार की वजह से चीन pakistan क्लोज आ गए, ऐसा तो नहीं है ना? ये नजदीकियां नई नई नहीं है, ये है मेरा सवाल आलोक भाई।
मैं उत्तर दूं, मैं उत्तर दूं।
ये तो अच्छा,
नजदीकियां बढ़ी हैं और बहुत बहुत ज्यादा बढ़ी हैं, ये सच्चाई है।
तो वो पिट रहे हैं इसलिए साथ आ रहे हैं ना, दोनों पिट रहे हैं ना आलोक भाई।
नहीं नहीं ऐसा नहीं। एक मिनट, मसद असद मजूर मस, अजहर मसूद के मामले में भी हो, चाहे यूनाइटेड नेशंस में जब गए थे तब की बात हो, चाहे China पिछले सात वर्षों में तमाम इंटरनेशनल फ्रंट्स पर pakistan का मदद करता हुआ मिला। पहले इतनी नजदीकियां नहीं थी। और अगर विदेश नीति इतनी अच्छी चल रही है तो सवाल पूछा गया कि 26 जनवरी पर कोई भी विदेशी मेहमान यहां क्यों नहीं आया? उसका उत्तर मिलना चाहिए था कि इसलिए हमने मेहमान को नहीं बुलाया है, हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार इसलिए हमने किया है। मैं केवल ये जानना चाहता हूं, मुझे एक इंसिडेंस बता दीजिए 2014 से पहले रशिया और pakistan की इतनी नजदीकियां हो, पुतिन जा रहे हैं अब वहां पर, अमेरिका से pakistan हमेशा से क्लोज था, आज हालत यह है कि चारों तरफ से China ने हमें घेर लिया है और उसमें पूरी मदद pakistan ने की है।
आलोक भाई आपकी चिंता सही है। आलोक भाई, आलोक भाई छोड़िए ना China, मेरी बात सुनिए आलोक भाई, आपके, आपके सवाल सही हो सकते हैं, लेकिन भारत पर भरोसा रखिए, भारत की सैनिक क्षमता पर डाउट मत करिए। जितने पिटते हैं सब साथ आते हैं। चीन की पिटाई, एक मिनट आलोक भाई आप मुझे बोलने दीजिए, आप मुझे बोलने दीजिए।
अमन जी, अमन जी, किसने फौज के ऊपर सवाल किसने किया? नहीं किया।
गलवान, अब मेरी बात, ये चीन pakistan असल में इनकी रोज रोज पिटाई हो रही है, अब ये पिटाई हो रही है तो वो साथ आ रहे हैं।
लेकिन हम पूछना चाहते हैं वीर जवान जो शहीद हुए थे वो कहां पर थे? वो भारत की भूमि में थे, China की भूमि पर
गलवान में हड्डियां तोड़ दी हमने, इनकी अड़तीस मार दिए, अड़तीस क्या पचास मार दिए pakistan, अब ये दोनों पिट रहे हैं तो साथ आ रहे हैं ना।
थे? किसने?
ये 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 बदलाव है ना सर, और ये आ रहे हैं तो हमारा क्या बिगाड़ लेंगे।
मैं ये कह रहा हूं, मैं, मैं फिर मैंने आपका उत्तर पूरा उत्तर दिया था। वो झगड़ा, वो झड़प जो हुई वो कहां पर हुई थी?
अब मैं जनरल प्रसाद, अब मैं जनरल, हाँ ये ये वाला सवाल, ये वाला नहीं नहीं, हाँ ये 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 सवाल लेकर जा रहा हूं।
हमारे यहां पर हुई थी या कहां पर हुई थी?
General Prasad, retired lieutenant general, general Prasad शायद बता पाएंगे। जनरल प्रसाद, ऐसा है क्या कि इस सरकार की चौदह के बाद modi सरकार की विफल नीतियों की वजह से चीन pakistan साथ आ गए और ये भारत के लिए बड़ा खतरा है, जैसा राहुल जी कह रहे हैं कि आंतरिक और बाहरी मोर्चे पर बड़ा खतरा है, रुक जाइए, खतरे से खेल रहे हैं आप। जनरल प्रसाद, उसके बाद सोहेल सेठ
जी, बड़ा अच्छा सवाल पूछा आपने, धन्यवाद। आपने मुझे इस प्रोग्राम पे निमंत्रित किया है as a military, as a defence analyst, इसलिए मैं पॉलिटिकल बात में तो नहीं जाना चाहता।
ji sir.
सबसे पहले जो आपके पहले वाले स्पीकर जो कह चुके हैं, वो कह चुके हैं अक्षय चिन्ह के बारे में, वो कह चुके हैं वहाँ सड़क कब बनी, वो कह चुके हैं कि सक्षम वैली में क्या हुआ, वो कह चुके हैं कि तिब्बत किस तरह से हुआ, वो सब बातें बता चुके हैं आपको। तो इस तरह से मैं पॉलिटिकल उसमें नहीं जाना चाहता, केवल ये कहना चाहता हूं कि अगर आपको इस समय किसी व्यक्ति को, चाहे किसी पॉलिटिकल पार्टी का हो, उसको जरा सा भी शक है कि China हम पर भारी पड़ेगा, भारी पड़ रहा है, तो इसके मैं आपको तीन चार एग्जाम्पल दिखा देता हूं। सबसे पहले let us start from Doklam. Doklam में क्या हुआ? देखिए, एक बात समझनी चाहिए कि मिलिट्री स्ट्रेंथ और डिप्लोमेसी दोनों स्ट्रांग होंगी तो हम जीत सकते हैं, वरना अगर दोनों में से एक भी कमजोर हो गई तो जीतना आजकल के जमाने में बड़ा कठिन हो जाता है। डोकलम में क्या हुआ? मिलिट्री बड़ी स्ट्रेंथ स्ट्रांग थी, डिप्लोमेसी स्ट्रांग थी, पॉलिटिकल विल अच्छी थी, डोकलाम में स्टेलमेट होकर खत्म हो गया। अब जो China वह कर रहा है वो जाने, उसका काम जाने, जो हम कर रहे हैं वो हमें मालूम है, वो सबको बताने की जरूरत भी नहीं है। दूसरा, आपने गलवान में दुन लिया, उसके बारे में भी सबका व्याख्यान हो गया कि कितने उनके मारे गए और कितने हमारे मारे गए, और हाथ मुठ्ठा हाथ से लड़ाई हुई, हथियार किसी के पास थे नहीं, क्योंकि उस जमाने में जब ये ट्रीटी हुई थी उसमें यह फैसला हुआ था कि इस, इस किस्म की एक्टिविटी में कोई हथियार लेके नहीं जाएगा। उसके बाद क्या हुआ, कैलाश रेंज पे भारत सेना ने कब्जा कर लिया। उसके बाद pakistan China घबरा गया, उसने फिंगर से विड्रॉ करना पड़ा। आज की तारीख में let us come to today, इसकी हिस्ट्री तो काफ़ी हो गई और मैंने भी थोड़ी बहुत आपको दोहरा दी। इस वक्त जो हमारी बातचीत चल रही है China से, वो पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से चल रही है। जितने सैनिक, जितनी मिलिट्री पावर China ने लद्दाख में हमारे सामने इकट्ठी की है, उसकी बराबर की हमने इकट्ठी कर रखी है पिछले एक साल से।
जी। जी।
आपको ये मालूम होगा कि पिछले साल गर्मियों में जब पहला रफाल आना शुरू हुआ था, उस समय China को यह लगा कि from the air force point of view they are very weak. उनके उनके जो एयरपोर्ट्स थे, उनके जो एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स थे, वो ऐसी जगह पर थे जहां से कि वो इतना इफेक्टिव नहीं हो सकते थे जिस तरह के हमारे एयर बेसेस से हमारे जहाज इफेक्टिव हो सके थे। पिछले एक साल में China ने क्या किया? पिछले एक साल में China ने अपने एयरफील्ड को और बढ़ाया, अपनी एंटी एयरक्राफ्ट की ड्रिल्स बनाई, उसके लिए हथियार प्रोक्योर किए, लॉन्ग रेंज मिसाइल्स बनाए।
जी।
हमने क्या किया? हमने उसकी बराबर की चोट की तैयारी करते रहे। अगर उन्होंने हंड्रेड थाउजेंड ट्रूप्स को वहाँ इकट्ठा किया, हमारे भी वहाँ हंड्रेड थाउजेंड ट्रूप्स है।
नहीं सर, वो साथ आ रहे हैं तो हमारे लिए खतरा है, वो राहुल जी आगाह कर रहे हैं।
उन्होंने टैंक्स लगाए, उन्होंने गन्स लगाए, उन्होंने मिसाइल लगाए, उन्होंने ड्रोन्स लगाए, उन्होंने सब किस्म की चीजें हमने भी लगाए। तो आज आप देखिए फोर्टीन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो चुकी है, उसमें हमने अपना पक्ष बिल्कुल क्लियर रखा है from a position of strength, तो उसमें बातचीत बनी नहीं। अभी फिफ्टींथ कोर कमांडर्स मीटिंग होने की संभावना है, जब होगी देखा जाएगा। लेकिन आपको इस बात को समझना चाहिए, जो आपको एक लफ्ज में जवाब दे देता हूं कि अगर ये सक्सेसफुल नहीं हो रही है टॉक्स, तो क्यों नहीं हो रही है? या तो हमें केविन कर जाना चाहिए अगर हम वीक हैं तो। अगर वीक होते तो हम कहते भैया ठीक है हमारी जान छोड़ो तुम, लेकिन हम स्ट्रांग हैं और स्ट्रांग हैं तो इसलिए हम कहते हैं बात हमारी माननी पड़ेगी तुम्हें। अगर हमारी बात नहीं मानोगे तो हमें तुम्हें वही दिखाएंगे जो गलवान में दिखा चुके हैं, वही करके दिखाएंगे जो कैलाश रेंज में करके दिखा चुके हैं।
हम्म।
तो आपको इस चीज से एक चीज समझनी चाहिए कि जबकि फोर्टीन कॉन्फ्रेंस ठीक नहीं हो रही है, China नहीं मान पा रहा है, हम नहीं मान रहे हैं, तो क्या वजह है इसकी? अगर हम कमजोर होते तो मैं मानना पड़ता ना, हम तो
अमन जी, मैं उत्तर दूंगा।
जी आलोक जी आ रहा हूं।
स्ट्रांग है तो क्यों मानेंगे उसकी बात?
हम्म।
और वो बात, और अभी देखिए फिफ्टींथ बात होगी, हमारी जो politics है, हमारी जो डिप्लोमेसी है, हमारी जो मिलिट्री पावर एंड स्ट्रेंथ है, वो सक्षम है।
जनरल प्रसाद, जनरल प्रसाद, बात बार बार ये कहा जा रहा है, जनरल प्रसाद मैं माफी के साथ आपको टोक रहा हूं,
Please don't doubt the capabilities of the country on the military front.
कोई डाउट नहीं है, मैं भी इसलिए मैं इसलिए शुरुआत से लेकर नहीं नहीं कोई
आप लोग पॉलिटिकली झगड़ा करते रहे, पॉलिटिकल झगड़े में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है।
किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है सर। जब बात
राहुल गांधी जो चाहे पार्लियामेंट में बोले, वो बड़े बिहारी एक पार्लियामेंटेरियन है। I have no comments at all.
Exactly
My comment is purely based on the situation today as military to military and preparation from military to military and the status of negotiation on the border issues.
exactly general Prasad, इसलिए General Prasad इसलिए मैंने शुरुआत से लेकर अब तक सिर्फ ये कहा है, Congress, BJP, modi, राहुल का सवाल नहीं है, सवाल देश की सेना पर भरोसे का है। ये चीन की कोई औकात।